साथियों गुजरात में बनास काठा के रामपुरा गाउं में इसमाइल भाई करके किसान है उनकी कहानी भी भहुत दिल्चस्प है इसमाइल भाई खेती करना चाहते थे लेकिन अब जैसी जादातर सोच बन गई हैं उनके परिवार को भी लगता था कि इसमाइल भाई ये कैसी बात कर रहे हैं इसमाइल भाई के पिता खेती करते थे लेकिन इसमें उनको अक्सर मुक्सान ही होता था तो पिताजे ने मना भी किया, लेकिन परिवार वालों के मना करने के बावजूद इस्माइल भाय ने ताय किया कि वो तो खेती ही करेंगे, इस्माइल भाय ने सोच लिया था कि खेती घाटे का सोधा है, वोही सोच और स्थिती दोनों को बदल कर दिखाएंगे, उन्होंने ख अलू एक पहचान बन गए हैं वो ऐसे अलू उगा रहे हैं जिनकी क्वालिटी भावती अच्छी होती हैं इस्माइल भाई ये आलू सीधे बड़ी-बड़ी कम्पनियों को बेचते हैं बिचोलियों का नामों निशान नहीं और परणाम अच्छा मुनाभा कमा रहे हैं अब तो हुनों ने अपने पीता का सारा करजा भी चुका दिया है और सबसे बड़ी बात जानते हैं इस्माइल भाई आज अपने इलाके के सैकडों और किसानों की भी मदद कर रहे हैं उनकी भी जीन की बदल रहे हैं साथियों आज की तारिक में खेती को हम जितना आधूनिक व इनोवेशन के चलते खुब चर्चा में हैं उन्होंने कमल की नाल से धागा बनाने का स्टार्ट अप शुरू किया है आज उनके इनोवेशन के चलते कमल की खेती और टेक्स्टाइल में एक नया ही रास्ता बन गया है